जीट टीवी देखने वाले सबी वियस को मैं वेलकम करती हूँ थेंक्यू सुरी मच फॉर वाचिंग, कॉमेंटिंग और लाइकिंग माई वीडियो इसी तरीके से आप लाइक करते रहें और अच्छे-चे कॉमेंट्स करते रहें कि what is the fake IELTS and what is IELTS fraud मुझे पुछा है तो ये एक बहुती important बात है and सभी countries के governments को इस चीज़ की knowledge हो चुकी है कि IELTS fraud हो रहा है चाहे वो Australia है, चाहे Canada है, चाहे America है जो students बाहर जाने की चाहत रखते हैं तो वो students इस चीज़ को बहुती ज़्यादा पैसे लगा के खरीदते हैं तो ये है एक बहुती बड़ा fraud है जो की knowledge में आ चुका है सभी governments के and बहुती strict action लिये जाते हैं IELTS fraud क्या होता है, जो लोग English बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते मतलब समझ नहीं सकते, writing नहीं कर सकते English में and reply नहीं कर सकते and listening जो समझ नहीं सकते, बोल नहीं सकते, लिक्स नहीं सकते जिनको English की कोई knowledge नहीं है पर उनके IELTS scores जो है 6.5 band आते हैं जहां 6 bands आते हैं या 7 band भी आते हैं तो ऐसे लोग जो है immigration के time जैसे landing होने के बाद में आपके immigration चेक होते हैं आप English में ना उनकी बात समझ सकते हैं ना आप उन्हें reply कर सकते हैं तो आपके पास certificates English medium के होते हैं तो वहाँ पही आप पकड़े जाते हैं आपको country में entry भी नहीं मिलती और कुछ लोग जो पहले पहुंच चुके हैं चाइना इंडिया पाकिस्तान या किसे भी other countries के ऐसे students जिन्होंने IELTS fraud किया है या IELTS के scores खृदे हैं तो वह लोग भी exposed हो चुके हैं इसलिए सभी governments बहुत strict हो चुके हैं आपकी English में टेलिफोनिक या video interviews होने होंगी 2018 से Australia के लिए and हो सकता है कि Canada के लिए भी start हो जाएं पर Canada तो बहुत strict है IELTS के लिए तो अगर आपको English बोलने लिखनी पढ़नी नहीं आती समझ में भी नहीं आती तो आप लाखो रुपे देखे IELTS के score खृदिये मत क्यूकि अब आपका वो किसी काम का नहीं होगा क्यूकि आपको border agencies lending के time ही immigration में English में बात करनी पड़ेगी वो आपसे काफी questions पूछते हैं तो उसी में आप पकड़े जाएंगे तो यह है IELTS का fraud और दूसरा और एक बात आजकल चल रही है कि बहुत सारी universities जैसे UK हो गया और Canada के बहुत सारे colleges और New Zealand के बहुत सारे colleges भी इस चीज की demand करते हैं कि प्लस टू के बाद अगर आपको किसी टाइप का डिप्लोमा करने के लिए जाना है तो आपको English की जरूरत नहीं है तो यह उन लोगों के लिए जरूरी है जो first class से लेके English medium में study करे हुए हैं जिनके 10th, 11th and 12th में बहुत ही अच्छे marks हैं ग्रेड ए प्लस हैं तो यह उनके लिए है पर उन्हें भी वहाँ जाने के बाद में अगर English accent समझ में नहीं आता तो English के courses दिये जाते हैं और IELTS fraud मत कीजिए पैसे दे के खरीदिये मत अगर आप बोल नहीं सकते समझ नहीं सकते और आप reply नहीं कर सकते तो इस चीज़ से यही है IELTS का fraud जो कि दुनिया में पैसे बनाने का इतना ज़्यादा धंदा बढ़ चुका है कि किसी भी कीमत पे लोग पैसा कमाना चाहते है चाहे वो कोई भी field हो हर field में fraud हो रहे है पर यह field का जो fraud है IELTS का है यह अब government को पता चल चुका है आप इसमें कामयाब नहीं हो सकते सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपको English I आप English सीखे उसके बाद आपको जो करना है आप करें Thank you so very much for watching me have a good day